हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this, uh, wonderful channel that is Aakash BYJU'S NEET YouTube channel. मैं आपका अपना Dr. Sachin Kapur एक बार फिर से आपके सामने हूं जी, एक और बेहतरीन सेशन लेकर के बायो की रणनीति। ये सीरीज हमारी चल रही है जिसके अंतर्गत एनिमल किंगडम हम पढ़ रहे हैं और आज एनिमल किंगडम का लेक्चर नंबर 5 है, यानी इससे पहले 4 लेक्चर्स मैं आपके साथ ले चुका हूं। चैनल का प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, वो चारों लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। बेशक उसे फास्ट फॉरवर्ड स्पीड करके देख लीजिएगा, लेकिन देखिएगा जरूर, राइट। आज के हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं Amphibians के बारे में और रेप्टाइल्स के बारे में, यानी class Amphibia and class Reptilia. Amphibia word जैसे ही आपके सामने आता है तो आपको फ्रॉग याद आ जाता है, लेकिन Amphibia में सिर्फ फ्रॉग्स ही नहीं होते हैं, इसके अलावा भी और ऑर्गेनिजम्स इंक्लूडेड हैं। जानेंगे आज के सेशन में। Reptilia, रेप्टाइल वर्ड जैसे ही हम सुनते हैं तो क्रीपिंग एंड क्रॉलिंग क्रिएचर यानी कि स्नेक्स, राइट। इसके अलावा लिजर्ड्स, क्रोकोडाइल्स, एलिगेटर्स, घड़ियाल्स, कैमन्स, टर्टल्स, टॉर्टोइसेस, टैरापिन्स, ये सभी Reptilia के ही मेंबर्स हैं। ठीक है, तो आप सभी तैयार हैं जी आज के इस बेहतरीन सेशन के लिए। मैं आपका अपना Dr. Sachin Kapur तहे दिल से आप सब लोगों का स्वागत करता हूं एंड आप लोगों के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। सेशन शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देना चाहूंगा कि आप हमारा ये बायो की रणनीति का टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के बहुत सारे फायदे हैं, बिकॉज जब आप टेलीग्राम पे जुड़ जाते हैं हमारे साथ तो हर सेशन की इंफॉर्मेशन, हर सेशन के PDF notes, daily practice papers, NEET से रिलेटेड लेटेस्ट जानकारी सभी हम आप लोगों के साथ इस टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर करते हैं। इसके अलावा कुछ चेकलिस्ट पॉइंट्स हैं जो मैं चाहूंगा कि आप सभी जान जाएं। हेलो मोहम्मद अब्दुल, कैसे हैं जी आप? हम, हम this is the correct name is Mohammad Abdul Ghazi. Great, मैं ठीक हूं जी बिल्कुल। आप कोलकाता से हैं और प्लीज कैपिटल लेटर्स में मत लिखिए। When you write in capital letters इसका मतलब है कि आप शाउट कर रहे हैं किसी से। जितने भी बच्चे मेरे साथ जुड़े हुए हैं, Michael Sharma, Shweta Patel, then we have Pawan, Dhananjay, Jaya, Sharmeen Tanveer, Sana Fatima, Ambuj, Shweta, सबका तहे दिल से स्वागत है। चलो पढ़ाई करते हैं अब। ये लेक्चर्स ऑलरेडी एनिमल किंगडम के हो चुके हैं, L one, L two, L three, L four तक, मतलब पॉरीफेरा, निडेरिया जिसे सीलेंट्रेटा भी कहते हैं, right, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Cyclostomata, कॉन्ड्रिचथाइज यानी कार्टिलेजिनस फिशेस, ऑस्टिचथाइज यानी बोनी फिशेस। ये सब मैं आपको पिछले सेशंस में पढ़ा चुका हूं। क्लास 11th की एनसीईआरटी है ना आप सभी के पास, हार्ड कॉपी बड़ी जरूरी है। कागज कलम अपने साथ रख लीजिए ताकि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप साथ के साथ नोट कर लें। हालांकि इस सेशन के कंप्लीट पीडीएफ नोट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। कलर्ड पेन पेंसिल्स जितने आप हैंडल कर सकते हैं, पूरी तरह से शांत हो जाइए, कंप्लीट साइलेंस। चलिए शुरू करते हैं। विटेकर की फाइव किंगडम classification में आपने पढ़ा kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. Kingdom Animalia जो है उसमें बहुत सारे फाइलम हैं। कुछ फाइलम के नाम आपके सामने हैं, जैसे कि पॉरीफेरा जिसमें कि स्पॉन्जेस इंक्लूडेड हैं, सीलेंट्रेटा या निडेरिया जिसकी common example hydra, jellyfish, corals, Ctenophora जो बायोल्यूमिनेसेंस शो करते हैं, एक्सक्लूसिवली मैरीन फाइलम है। टीनोफोरा में जो ऑर्गेनिजम्स आते हैं they are commonly called sea walnuts और comb jellies. Platy means flat, helminthes means worms. Platyhelminthes में फ्लैट वर्म्स आते हैं जैसे कि टेप वर्म, टीनिया सोलियम। एशेलमिंथस में राउंड वर्म्स आते हैं बिकॉज जब आप उनका ट्रांसवर्स सेक्शन काटते हैं दे अपीयर सर्कुलर और राउंड। एनालिडा में सेगमेंटेड वर्म्स हैं जैसे कि earthworm, Nereis, leech. Arthropoda largest phylum of the animal kingdom, most successful animals हैं काइटिनस एक्सोस्केलेटन के कारण। आर्थ्रोपोडा मतलब jointed appendages. Okay, Mollusca second largest phylum, soft bodied animals जिनमें शेल हो भी सकता है और नहीं भी। Echinodermata exclusively marine animals, water vascular system इनका इंपॉर्टेंट फीचर था। Starfish, sea urchin, sea cucumber common examples हैं। हेमिकॉर्डाटा जिसे पहले कॉर्डाटा में ही रखा गया था और बाद में हमने अलग से नॉन कॉर्डेट्स में शिफ्ट कर दिया, बेलानोग्लॉसस इसकी एग्जांपल है। कॉर्डाटा फाइलम हम पढ़ रहे हैं, पिछले सेशन में कॉर्डेट्स के इंपॉर्टेंट फीचर्स भी हमने पढ़े थे। हेलो जी शालिनी, शिवा चौहान, सना, जया, याद है कॉर्डेट्स के इंपॉर्टेंट फीचर्स पढ़े थे? भाई सभी कॉर्डेट्स में कुछ बेसिक फंडामेंटल फीचर्स हैं जो वो अपने जीवन काल में किसी ना किसी स्टेज में जरूर शो करते हैं, जैसे presence of central hollow dorsal nervous system, presence of notochord, presence of pharyngeal gill slits. ये हम पिछले सेशंस में पढ़ भी चुके हैं, मैं आपको क्विकली रिवाइज करवा रहा हूं। कॉर्डाटा को हम डिवाइड करते हैं further. The further division of the Chordata includes sub phylum Urochordata. Urochordata की examples याद है आपको? यूरोकॉर्डाटा को ट्यूनिकेटा भी कहते हैं, एसिडिया भी कहते हैं। यूरोकॉर्डेट्स में आपने पढ़ा है Ascidia, Salpa, Doliolum, notochord is present in larval tail, ये भी मैरीन होते हैं। Cephalochordata, cephalic word is related to head, notochord extends from head to tail, Amphioxus, Branchiostoma इसकी एग्जांपल थी।
सब फाइलम वर्टिब्राटा को डिवीजन्स में बांटा भैया, जिनमें जबड़ा होता है वो गनेथोस्टोम्स होते हैं, दे हैव जॉज। जिनमें जॉ नहीं होता that is Agnatha without jaws. फिर गनेथोस्टोमेटा में सुपर क्लास होती है, ये ना सुपर क्लास है पाइसेस, मछलियां, मछलियों की स्टडी को इच्थियोलॉजी कहते हैं। और पाइसेस में फर्दर कॉन्ड्रिच थाइज है, ऑस्ट्रिच थाइज है, कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस है। टेट्रापोडा मतलब चार पैरों वाले जानवर। टेट्रापोडा की क्लासेस तो हमने पढ़ी थी शर्मीन बेटा, टेट्रापोडा की क्लासेस याद हैं? Amphibia, Reptilia, एव्स और मेमेलिया। तो आज हम Amphibia and Reptilia पढ़ेंगे। रिवाइज भी हो गया साथ के साथ, मजा आया, गुड। एक एंथुजियाज्म बना के रखो हमेशा, अपने मकसद को अपने सामने रखो। याद रखो कि जो कर रहे हो वो किस पर्पस के लिए कर रहे हो, एक वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनने के लिए। ये सीढ़ी दर सीढ़ी है, अभी पहला स्टेप होगा जब NEET का एग्जाम आप क्लियर करेंगे अच्छे रैंक के साथ, उसके बाद भाई एमबीबीएस की पढ़ाई करनी है, उसके बाद फिर पीजी भी करनी है, फिर इस दुनिया में आकर के हमने एक वेल एस्टेब्लिश्ड डॉक्टर बनना है। याद रखना है मकसद अपना हमेशा। चलो, Amphibia, class Amphibia. Amphibia का मतलब होता है मेरे बच्चे, Amphibia means dual mode of life, दोहरी जिंदगी जीते हैं ये। डुअल मोड का क्या मतलब है भाई? पानी में भी रह लेते हैं और जमीन में भी रह लेते हैं, है ना? ये पानी में भी रह सकते हैं और जमीन में भी। As the name indicates, amphi means dual, bios means life. Amphibians can live in aquatic as well as terrestrial habitat. जैसे मेंढक है, फ्रॉग है, पानी में भी रह लेता है, जमीन में भी रह लेता है। वैसे मजेदार बात है ना, दोनों जगहों के मजे ले सकते हैं। Amphibians पहले ऐसे वर्टिब्रेट्स हैं जिन्होंने ये ट्रांजिशन किया from aquatic to terrestrial life. अगर हमसे क्वेश्चन पूछें, name the first vertebrates, name the first vertebrates, Shalini beta, who made a transition from aquatic to terrestrial life, answer होगा Amphibia. तो Amphibians की जो लार्वल स्टेजेस होती है ना, जैसे फ्रॉग का टेडपोल लार्वा है, तो भाई वो सिर्फ पानी में ही रहेगा, है ना। टेडपोल लार्वा पानी में रहता है, उसके पास गिल्स होती हैं, राइट। ऐसे ही सैलेमेंडर का भी लार्वा होता है। Amphibians में डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब लार्वल स्टेज इज प्रेजेंट। और जो इनके एडल्ट होते हैं वो पानी में भी रह लेते हैं और जमीन में भी रह लेते हैं। जैसे फ्रॉग है, सैलेमेंडर है, आपने देखा होगा फ्रॉग जनरली पानी के आसपास ही रहता है। फ्रॉग जो है पानी के आसपास रहता है, क्यों? उसके कई कारण हैं कि भाई एक तो उसके अपनी स्किन जो है वो सॉफ्ट रखनी है, मॉइस्ट रखनी है, नमी होनी चाहिए स्किन में, क्योंकि स्किन के थ्रू गैस एक्सचेंज हो रहा है। पानी के आसपास होगा तो स्किन में नमी बनी रहेगी। सेकेंडली, जब भी कभी कोई मुसीबत होगी, कोई खतरा होगा, तो फटाक से कूद के पानी में चला जाएगा भैया। फ्रॉग बड़ी तेजी से छलांग लगाता है, कूदता है। व्हाइट मसल फाइबर्स होते हैं इसमें जो कि बड़े क्विकली कॉन्ट्रैक्ट करते हैं पर जल्दी थक जाते हैं। ये मैं आपको मसल फाइबर्स में बताऊंगा, red and white muscle fibres में।
तो फ्रॉग पानी के आसपास रहता है ताकि अपने आप को खतरे से बचा सके। और फ्रॉग की एक प्रॉब्लम है, जमीन के ऊपर वो अपने अंडे नहीं दे सकते। रिप्रोडक्शन के लिए they have to return back to water, क्योंकि अंडों के चारों तरफ हार्ड शेल नहीं है, बड़े सॉफ्ट हैं, बड़े नाजुक हैं अंडे, जमीन में सूखी जगह पे अंडे देंगे तो वो खराब हो जाएंगे। क्लियर है जी इतना, राइट? हाँ, मैं बकोफेरेंजियल रेस्पिरेशन का भी जिक्र करूंगा। Most of them have two pairs of limbs. अब ध्यान दीजिएगा, एग्जामिनर ने यहां से क्वेश्चन फ्रेम करने का स्कोप छोड़ा है। मोस्ट ऑफ देम यानी सभी में टू पेयर्स ऑफ लिम्स नहीं होते, तो क्या कोई एम्फीबियन बिना लिम्ब के भी होता है? Yes, important, there are limbless amphibians also. आपको पता है कई कंट्रीज में फ्रॉग खाए भी जाते हैं, इनके जो मसल्स हैं बड़ी डेलिकेसी, एक स्वादिष्ट व्यंजन बनता है उनसे। लिम्बलेस Amphibians जो होते हैं दे आर कॉल्ड एपोडन्स। ये Amphibia का एक ऑर्डर है एपोडा, राइट? एपोडन्स, इसमें एग्जाम्पल भी NCERT में दी हुई है, दैट इज इचथायोफिस। इचथायोफिस को कॉमनली ब्लाइंड वर्म भी कहते हैं। याद रखिएगा सभी Amphibians में टू पेयर्स ऑफ लिम्स नहीं होते हैं, एक्सेप्शन भी है लिम्बलेस Amphibians. आगे बढ़े, वेल, एक जर्नलाइज्ड अगर हम एम्फीबियन बॉडी प्लान देखें, फ्रॉग को मेंढक को मद्देनजर रखते हुए, body is divisible into head and trunk. Head region और ट्रंक है, गर्दन है नहीं है, मतलब नेक नहीं है, फ्रॉग में आपको नेक नहीं दिख रहा, हेड है और ट्रंक है, टू पेयर ऑफ लिम्स हो सकते हैं। स्किन देखो इनकी भैया बड़ी ही सॉफ्ट है, ऐसे गिलगिली सी है बिल्कुल, इसके थ्रू गैस एक्सचेंज हो जाता है, और जब कोई जानवर स्किन के थ्रू गैस एक्सचेंज करता है तो हम उसके लिए टर्म यूज करते हैं cutaneous respiration. What is cutaneous respiration? That means the exchange of gases through skin. So इसीलिए स्किन को मॉइस्ट रखना है, सॉफ्ट रखना है। जया क्लियर है? सोनाली, शैलेश, अंश अरोड़ा, ठीक हो तुम? सॉरी क्यों कह रहे हो, क्या बात है, पढ़ाई करो आगे। ओके, आ, एक चीज और ध्यान दीजिएगा, वेब्ड फीट एंड टोज, जालीदार पैर। क्यों? क्योंकि ऐसे ऐसे पानी में तैरना है ना, तो जालीदार पैर बतख में भी होते हैं, डक में, तो इसलिए वो पानी में आसानी से तैर पाएंगे। ठीक है जी। अंबुज, नो लिखा है कि टेल में बी प्रेजेंट। सभी Amphibians में टेल नहीं होती, फ्रॉग में टेल नहीं है, फ्रॉग के टेडपोल लार्वा में टेल होती है, पर कुछ Amphibians ऐसे हैं जिसमें पूंछ है, जैसे ये न्यूट दिया हुआ है। न्यूट और सैलेमेंडर लगभग एक जैसे होते हैं, बट ये अलग-अलग स्पीशीज हैं। ठीक है जी। So some amphibians may have tail, Amphibian skin is moist, moist and without scales. अच्छा, यहां भी एक एक्सेप्शन बताता हूं, जो एपोडा ऑर्डर है ना, जिसमें वो लिम्बलेस एम्फीबियन इचथायोफिस मैंने बताया है गुल हसन, इचथायोफिस के केस में minute scales are embedded in the skin. Otherwise ज्यादातर एम्फीबियन में स्केल नहीं है। स्केल्स तो फीचर हम रेप्टाइल्स का पढ़ेंगे, एम्फीबियंस में नहीं होते, लेकिन एक्सेप्शन यहां भी है, ठीक है जी। अच्छा, आईलिड्स होती हैं जैसे हमारी पलकें, हाँ बिल्कुल भाई, फ्रॉग में भी आईलिड होती है। अच्छा, यहाँ पे ना थर्ड आईलिड भी प्रेजेंट है, कोई मुझे बता सकता है जी ये थर्ड आईलिड कौन सी होती है? अच्छा, एक चीज मैं चाहूंगा, जितने भी बच्चे इस समय मुझे लाइव देख रहे हैं, एक बार लाइक का बटन जरूर प्रेस कीजिए अगर आपको लेक्चर में मजा आ रहा है, एनर्जी मिल रही है, पॉजिटिविटी मिल रही है, चीजें समझ आ रही हैं, तो show your love and respect. राजा बेटा ध्यान दीजिएगा, एक तीसरी आईलिड भी है, third eyelid. What is that third eyelid called? It is nictitating membrane. जब फ्रॉग पानी में होता है तो इस निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन से अपनी आंखें कवर कर लेता है। और भी जानवरों में निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है ऐश्वर्या बेटा। निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन का ना एक और नाम भी होता है, प्लाइका सेमिलुनारिस। प्लाइका सेमिलुनारिस। ह्यूमंस के केस में ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन वेस्टिजियल है, बर्ड्स में भी होती है निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन, ठीक है, थर्ड आईलिड कहते हैं इसे। अच्छा, एक और एम्फीबियन का खास बात जो कि एनसीईआरटी में लिखा है, इनमें ना हमारे जैसा ये एक्सटर्नल ईयर पिन्ना नहीं होता, ये सिर्फ मैमल्स का फीचर होता है ये पिन्ना। हमारे में क्या है, एक्सटर्नल ईयर पिन्ना, फिर एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनाल, और उसके पीछे होता है ना कान का पर्दा, टिम्पैनिक या टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, टिम्पैनम और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन। हमारे में ह्यूमंस की बात कर रहा हूं, एक्सटर्नल ईयर के पार्ट्स हैं, लेकिन Amphibians में ये कोई ईयर पिन्ना, ऑडिटरी कैनाल नहीं है, केवल ये एक टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है। लिखा है ना, tympanum represents ear. What is tympanum राजा बेटा? Pakhi Suryavanshi, Mohammad Ansari, Amy, Shweta, Ambuj, God bless you all. Like जरूर करते रहना सेशन को। टिम्पैनम को ही मेरे बच्चे टिम्पैनिक मेम्ब्रेन भी कहते हैं। हम सादी भाषा में कान का पर्दा कह देते हैं, ईयर ड्रम कह देते हैं, जिसपे साउंड वेव्स आके स्ट्राइक करती हैं। ह्यूमंस के केस में तीन छोटी-छोटी हड्डियां पड़ी होंगी, मेलियस, इंकस, स्टेप्स, वो वाइब्रेट करती हैं, फिर साउंड जो है वो नर्व इंपल्स में बदलती है इंटरनल ईयर में। वो सब आपको ईयर में बताऊंगा। तो यहां पे इतना याद रखना है, टिम्पैनम रिप्रेजेंट्स द ईयर।
अगर मैं इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करूं तो एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है, ठीक है जी। माउथ है फ्रॉग के केस में, उसके बाद ईसोफेगस भी है, स्टमक भी है, इंटेस्टाइन भी है। एक बड़ी विशेष बात है यहां पे आपको याद रखना है ये वर्ड क्लोएका। क्या वर्ड याद रखना है? क्लोएका। क्लोएका एक कॉमन चैम्बर है जिसमें एलिमेंट्री कैनाल का एग्जिट, यूरिनरी ट्रैक्ट का एग्जिट और रिप्रोडक्टिव सिस्टम का एग्जिट है। मतलब एक कॉमन पाइपलाइन सिस्टम समझ लो जहां से सारी चीजें बाहर आ रही हैं। So cloaca is the common opening for alimentary canal. Undigested food excreta भी क्लोएका से बाहर जाएगी। यूरिनरी ट्रैक्ट की भी ओपनिंग है, यूरिन भी वहीं से पास आउट होगा, यूरिन तो किडनीज बना रही हैं। रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट की भी कॉमन ओपनिंग हो गई, मतलब ओवम या स्पर्म, फ्रॉग में मेल अलग है फीमेल अलग है, तो क्लोएका मेल फ्रॉग में भी है फीमेल फ्रॉग में भी है। Alimentary canal, urinary and reproductive tract open into a common chamber. तो कॉमन चेंबर का नाम सभी बच्चे याद रखेंगे, दैट इज क्लोएका। Amphibians में क्लोएका है जिससे वो अंडे भी देते हैं, female frog lays the eggs, sperm भी पास आउट होते हैं, यूरिन भी पास आउट होता है, अनडाइजेस्टेड फूड भी पास आउट होता है। आशुतोष कह रहे हैं जी sir, due to your efforts in BYJU'S classes animal kingdom has become my favourite topic. That's great, wonderful जी। जो भी करो दिल से करो, तहे दिल से करो, राइट? ठीक है, चलो तो ये दिखाया गया है जी यहाँ पे क्लोएका। क्लोएका की थोड़ी सी लेबलिंग यहाँ गलत चली गई, यहाँ पे देखते हैं ये मेल क्लोएका, ये फीमेल क्लोएका किसमें दिखाया गया है? एम्बाइस्टोमा मैक्यूलेटम, ये टाइगर, ये सॉरी स्पॉटेड सैलेमेंडर है। Ambystoma is spotted salamander, Ambystoma tigrinum भी होता है, टाइगर सैलेमेंडर। आपको ये ज़ूलॉजिकल नाम याद नहीं करना, बिल्कुल नहीं घबराना, इतना ध्यान रखना कि सैलेमेंडर्स जो होते हैं ये भी Amphibians होते हैं। अगर मैं इनके गैस एक्सचेंज की रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करूं तो भाई फ्रॉग जो है, एडल्ट फ्रॉग की अगर मैं बात करूं, एडल्ट फ्रॉग में स्किन भी होती है, माउथ कैविटी अपनी बकोफेरेंजियल कैविटी के थ्रू भी सांस लेता है, तो इसलिए हम कह देते हैं बकोफेरेंजियल रेस्पिरेशन। फ्रॉग में एडल्ट में कई तरह से गैस एक्सचेंज है, लंग्स के थ्रू भी है, तो जब लंग्स के थ्रू होता है तो हम कह देते हैं भाई पल्मोनरी रेस्पिरेशन है एडल्ट फ्रॉग में, और जब स्किन के थ्रू होता है तो वो मैंने बताया ही है that it is called as cutaneous respiration. तो अगर हमसे पूछ लें कि एडल्ट फ्रॉग गैस एक्सचेंज कैसे कैसे करता है, राइट, एडल्ट फ्रॉग में गिल्स नहीं है, ध्यान दीजिएगा, गिल्स जो होती हैं वो केवल लार्वल स्टेजेस में होती हैं, जैसे फ्रॉग का टेडपोल लार्वा जो है उसमें गिल्स हैं, और जब कोई जानवर गिल्स के थ्रू गैस एक्सचेंज कर रहा है, जैसे मछलियां भी करती हैं, we call it branchial respiration. Clear है इतनी बातें? ठीक है जी। माइकल शर्मा, मैं रिप्रोडक्शन का जिक्र भी करूंगा बेटा अभी आगे, ठीक है, पहले जो पढ़ रहे हैं उस पर फोकस करो।
Amphibians में for gas exchange what are the different structures? Number 1, larval stages में गिल्स। कुछ एम्फीबियन में एडल्ट में भी गिल्स प्रेजेंट होती हैं, राइट? नेक्चुरस मड पपी जैसे है, उसमें एक्सटर्नल गिल्स भी पाई जाती हैं, लेकिन वो आप मत ध्यान रखिएगा, बेसिक याद रखो। Larval stages they have gills. जब लार्वा का मेटामॉर्फोसिस हो जाता है, फ्रॉग का टेडपोल लार्वा का मेटामॉर्फोसिस थायरोक्सिन हार्मोन कराता है, एडल्ट फ्रॉग बनता है। तो एडल्ट फ्रॉग में स्किन के थ्रू तो है ही, स्किन नम रहती है, सॉफ्ट रहती है, मॉइस्ट रहती है, तो स्किन के थ्रू गैस एक्सचेंज होगा तो क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। फ्रॉग में lungs are poorly developed. Amphibians की यही प्रॉब्लम है, पानी से निकल के जमीन पे तो आ गए, टेट्रापॉड भी बन गए, पानी में तो मछली जैसी स्ट्रीमलाइन बॉडी चलेगी to cut the resistance of water, लेकिन जब जमीन पे आएँगे तो मछली जैसी बॉडी नहीं चलेगी। इसीलिए Amphibians पहले टेट्रापॉड हैं, चार पैरों वाले जानवर हैं, चार पैरों की ताकत से अपने वजन को अगेंस्ट द ग्रेविटी उठा करके वो जमीन पे चल पाते हैं। लेकिन समस्या है कि लंग्स इतने अच्छे से डेवलप नहीं हुए, इसीलिए लंग्स के अलावा स्किन की मदद लेनी पड़ती है सांस लेने के लिए। तो lungs are present in amphibians but they are poorly developed, so they take help of their skin and the lining of their buccal cavity. Frog का जो मुंह है और फेरिंग्स है, lining of buccal cavity highly vascular है, ब्लड सप्लाई बहुत ज्यादा है, इसीलिए फ्रॉग अपने मुंह में हवा भर के ऐसे ऐसे करते हैं ताकि वो लाइनिंग ऑफ बकल कैविटी के साथ गैस एक्सचेंज हो पाए। क्लियर है शर्मीन? राइट, इतनी बात समझ आ गई? चलो जी, सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं। इनका जो दिल है, नन्हा सा जो मायोजेनिक हार्ट है भाई, उसमें केवल 3 चैम्बर्स होते हैं। Amphibians have 3 chambered heart. हमारे में 4 चैम्बर्ड हार्ट है, हम वार्म ब्लडेड हैं, हमारे पास 2 ऑरिकल 2 वेंट्रिकल हैं, लेकिन इन बेचारों के पास 2 ऑरिकल तो हैं, ऑरिकल को ही एट्रिया भी कह देते हैं, लेकिन वेंट्रिकल एक ही है। तो इसका मतलब है ब्लड मिक्स हो जाता है, एक वेंट्रिकल होगा तो ब्लड मिक्स हो जाएगा। एडिशनल हार्ट चैम्बर्स प्रेजेंट है, साइनस वेनोसिस, कोनस आर्टेरियोसिस, वो एडिशनल हार्ट चैम्बर्स हम फ्रॉग की मॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे। यहाँ पे हम स्ट्रिक्टली एनसीईआरटी को फोकस करके चल रहे हैं, तो मैं उसी हिसाब से बता रहा हूं वो, वो पॉइंट्स Amphibians के जो एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। These are cold blooded animals. Cold blooded का मतलब होता है कि इनका बॉडी टेम्परेचर फिक्स्ड नहीं है। Shall I write here? Cold blooded animals के लिए हम एक और टर्म भी यूज करते हैं, they are ectothermal animals. Ectothermal, not endothermal. Endothermal warm blooded होते हैं। They are ectothermal और द कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स। एक और टर्म भी यूज करते हैं, poikilothermal animals. Poikilothermal animals means their body temperature is not constant. It fluctuates with the external environmental conditions. यही कारण है जब बहुत ज्यादा गर्मी हो जाएगी ये बेचारे तब भी परेशान हो जाएंगे, तो फिर इन्हें एस्टिवेशन में जाना पड़ता है। What is aestivation? Aestivation is समर स्लीप। एक एस्टिवेशन आप बॉटनी में भी पढ़ते हो, अलग है, याद है ना, इम्ब्रिकेट, वेलवेट, एस्टिवेशन जो पढ़ा है। सो एस्टिवेशन होती है इनकी summer sleep. Second is hibernation. भाई बहुत ज्यादा ठंड हो गई तो भी इन बेचारों के लिए मुसीबत है। This is winter sleep. तो remember these two terms. Frog में भी पढ़ेंगे एस्टिवेशन, हाइबरनेशन। कोल्ड ब्लडेड जानवर है, मछलियां भी कोल्ड ब्लडेड होती हैं। पहला वार्म ब्लडेड ग्रुप जो आपके सामने आएगा वो होगा जी birds. Birds and mammals warm blooded होते हैं मेरे बच्चे, ठीक है जी। एंजॉयिंग द सेशन, लाइक का बटन प्रेस होते रहना चाहिए। चलिए, मेल और फीमेल एम्फीबियन अलग होते हैं, सेक्सेस आर सेपरेट, डायोशियस है, राइट, यूनिसेक्सुअल भी कह सकते हैं। दे आर नॉट बाइसेक्सुअल और hermaphrodite, they are unisexual. Male female frog को आप एक्सटर्नली देख करके भी पहचान सकते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल है, फ्रॉग्स एंड टोड्स में फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है, फ्रॉग्स एंड टोड्स। अच्छा, एक मैं आपको बात बता दूं, सभी Amphibians में एक्सटर्नल नहीं होती, इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी होती है कुछ Amphibians में। Internal fertilization is in case of salamanders and newts. Salamanders, salamander एक एग्जांपल दिया हुआ ना, salamanders are not found in India, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। मेजॉरिटी एम्फीबियन इन जर्नल करके जो लिखा है एनसीईआरटी ने, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है जिसमें फ्रॉग एंड टोड। एक्चुअल में क्लास Amphibia का फर्दर classification आपके सिलेबस में नहीं है। Amphibia को तीन ऑर्डर में बांटते हैं, क्लास के आगे ऑर्डर ही आता है ना। Amphibia के तीन ऑर्डर्स हैं, एपोडा, यूरोडीला, एन्यूरा। तो ये जो फ्रॉग्स एंड टोड्स है ना मेरे बच्चे, ये जिस ऑर्डर में इंक्लूडेड है, फ्रॉग का ऑर्डर है एन्यूरा, एन्यूरा ऑर्डर। फिर फैमिली भी पढ़ेंगे आप, रानी डेई, राना टिग्रीना। तो एन्यूरा ऑर्डर जो है वहां पे एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है। जो बाकी ऑर्डर्स है ना, एपोडा, एपोडा को जिम्नोफियोना सिसिलिया भी कहते हैं, जिसमें वो लिम्बलेस एम्फीबियन इचथायोफिस बताया था, उसमें भी इंटरनल फर्टिलाइजेशन है। सेकंड ऑर्डर यूरोडीला और Caudata, C A U D A T, right, C A U D A T A, Caudata, it's not Chordata. एक और ऑर्डर बता रहा हूं मैं Amphibia का, यूरोडीला। तो जो यूरोडीला ऑर्डर है ना मेरे बच्चे, उसमें सैलेमेंडर्स आते हैं। तो यूरोडीला और कौडाटा ऑर्डर में जो सैलेमेंडर्स हैं, इनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। ये मैं स्पेसिफिकली बात बता रहा हूं, है ना, थोड़ी सी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपको ध्यान रखनी चाहिए। वेल, ये ओवीपैरस है, एग लेंगे। मेल फ्रॉग जो है स्पर्म रिलीज करेगा, फीमेल फ्रॉग एग रिलीज करेगी, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होगी और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए। यही कारण है कि फ्रॉग जो है पानी के आसपास पाया जाता है। Water is required for reproduction for amphibians. यही एक बड़ा इंपॉर्टेंट कारण है कि पानी से अपने आप को कंप्लीटली फ्री नहीं कर पाए।
रेप्टाइल्स ने इस समस्या का समाधान कर लिया। रेप्टाइल्स के अंडों के चारों तरफ हार्ड शेल होता है। शेल्ड एग होने के कारण उन्हें पानी की कोई जरूरत नहीं हो, कहेंगे जमीन पे भी अंडे दे देंगे, ये खराब नहीं होंगे। लेकिन बेचारे एम्फीबियन इस समस्या का समाधान नहीं कर पाए। So they are oviparous, their eggs are soft, that's why they require water for reproduction. Development is indirect. When you say indirect, it means larval stage और larva is present. For example, frog का लार्वा होता है टेडपोल, आपने देखा भी होगा। बारिशें जब होती हैं, कहीं पानी इकट्ठा हो जाए तो रिप्रोडक्शन होता है फ्रॉग्स में, बिकॉज उनके लिए फेवरेबल टाइम है। तो छोटे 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 टेडपोल जो है आपने देखे होंगे, राइट जी। और टेडपोल लार्वा का मेटामॉर्फोसिस होता है एडल्ट फ्रॉग में। एक टर्म यहां पे याद रख लेना मेरे बच्चे, metamorphosis. What is metamorphosis? Metamorphosis is transformation of immature larval individual into sexually mature adult. Adult frog जो होता है that is sexually mature. तो फ्रॉग का टेडपोल लार्वा जो कि इमेच्योर लार्वा है, जब वो बदल जाता है एडल्ट फ्रॉग में, उस प्रक्रिया को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। और याद रखना, मेटामॉर्फोसिस में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक hormone thyroxine, right? Thyroxine hormone plays very important role in the metamorphosis of frog. ये रहा जी पूरा मेटामॉर्फोसिस। ये थे एग्स, फर्टिलाइजेशन हुआ तो भ्रूण बना, embryo, tadpole clinging to water plant, है ना, टेडपोल पानी में किसी भी पौधे के साथ जुड़ा है। टेडपोल में एक्सटर्नल गिल्स हैं गैस एक्सचेंज के लिए। फिर क्या होता है, धीरे धीरे इसकी लेग्स बननी शुरू हो जाती हैं, टेल जो है वो डिसअपियर हो जाएगी, टेल बिकम्स शॉर्टर, ये यंग फ्रॉग, ये एडल्ट फ्रॉग। तो इस पूरी प्रक्रिया को रेगुलेट करने में थायराइड ग्लैंड के एक इंपॉर्टेंट हार्मोन थायरोक्सिन का बड़ा ही मेजर रोल है। ठीक है, याद रहेगा सबको जी। अंश अरोड़ा ने कहा है lysosomes are the cell organelles important for the metamorphosis of frog. Very good Ansh, ये सवाल तुमने मुझसे पूछा भी था और तुम्हें ये सवाल बड़ा विशेष और अनोखा लगा था। लाइसोसोम्स का काम यही होता है, दे हैव हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स, किसी भी ऑर्गेनल्स को डाइजेस्ट करना है तो लाइसोसोम्स के एंजाइम्स उसे डाइजेस्ट करेंगे, रीमॉडलिंग कर देंगे पूरे स्ट्रक्चर की। क्लियर है जी? राइट मेरे बच्चे, खुशी, enjoying the session, great, wonderful. So amphibia के बारे में बड़ी अच्छी अच्छी बातें मैंने आपको आज बताई हैं। ये आपको सेलेमेंडर का मेटामॉर्फोसिस दिखाया गया है, जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन। कुछ इसमें रटने वाली, याद रखने वाली खास विशेष चीज नहीं है।
अब जो याद रखने वाली बात है, जहां पे आपको थोड़ी परेशानी होगी, वो है इसकी एग्जाम्पल्स। मैंने कहा था टोड अलग होता है और फ्रॉग अलग होता है। आपने जो ज्यादातर देखा होगा ना, शायद टोड देखा होगा। टोड का कलर थोड़ा ज्यादा गहरा है, स्किन थोड़ी रफ सी होती है, टोड थोड़ा मोटा सा हट्टा कट्टा सा होता है। फ्रॉग बेचारा बड़ा स्लिम एंड प्रिम टाइप और ग्रीन कलर का, ज्यादातर पानी में ही रहेगा। आपने जो देखा होगा शायद ज्यादातर फ्रॉग देखा होगा, ठीक है जी। सो टोड का नाम होता है ब्यूफो। आपको सिर्फ जीनस बताए गए हैं, ब्यूफो के आगे ब्यूफो मैलबैरिकस, ब्यूफो मेलानोस्टिक्टस, बहुत सारी स्पीशीज हैं, but you need not to do that, just remember the genus Bufo. Rana tigrina या सिंपली राना याद रख लो, राना फ्रॉग जो है। देन एक पेड़ों पे रहने वाला भी होता है भैया, Hyla, right, H Y L A, it is not hi Allah, right, hi Allah नहीं बोलना, it is Hyla. Hyla is tree frog. Hyla को ना ग्रीन फ्रॉग भी कह देते हैं, Hyla is also called green frog, right. एक रेकोफोरस भी होता है, that is called flying frog. Deepu Kumar क्या नहीं समझ आए बच्चे, क्या चीज रिपीट कर दूं? आप दोबारा भी तो फॉरवर्ड, अ, बैक करके लेक्चर फिर से दोबारा रिवाइज करके देख लेना एक बार, ओके। यही तो फायदा होता है ऑनलाइन एजुकेशन में, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाते हैं। Salamandra, zoological name Salamandra, commonly called salamander. Salamanders are not found in India. Ichthyophis, limbless amphibian. राजा बेटा इसको ब्लाइंड वर्म भी कहते हैं, इसको ब्लाइंड वर्म भी कहते हैं, ध्यान रखना। एनसीईआरटी ने ये जो तस्वीरें बनाई हैं आपके लिए, सैलेमेंडर एंड ये राना, तो आपको देख करके भी पहचान लेनी है ये, ठीक है जी। शर्मीन क्लियर है, राइट, क्लियर। पंजाबी में डड्डू कहते हैं फ्रॉग को, अंश अरोड़ा कह रहे हैं, बिल्कुल जी। तुम भी वही करते हो, कूदते रहते हो डड्डू की तरह, कभी दिल्ली कभी अमृतसर। आप टिक जाओ एक जगह और अपनी पढ़ाई करो, and I want you to get a very good rank in NEET, so that तुम अपने सपनों को साकार कर पाओ। कहते हैं सपने वही होते हैं जो आपको सोने नहीं देते, सपने वो नहीं है जो आपको सोते समय आते हैं। जिंदगी में कुछ पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है, वो समय बीत गया जब कहते थे जिंदगी में कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। नहीं भैया, अब ऐसा नहीं है, अब तो बहुत कुछ खोना पड़ता है कुछ पाने के लिए, बिकॉज वो जो कुछ है ना उसे पाने वाले भी तो बहुत हैं, लेवल ऑफ अवेयरनेस बहुत ज्यादा हो चुका है। जया पटेल, इधर देखिए आपके सामने ये रहे प्यारे प्यारे Amphibians. कोशिश कीजिएगा कभी समय लगे तो गूगल में न्यूट और सैलेमेंडर में अंतर ढूंढिएगा। और ये जो सिसिलियन लिखा हुआ है ना, ये सिसिलियन वही है जो मैं एपोडन कह रहा था ना, एपोडा ऑर्डर और जिम्नोफियोना, जिसमें इचथायोफिस आता है, राइट। क्लियर है जी? चलिए जी, ऑल माई राजा बेटा एंड रानी बेटियां। आ, कुछ Amphibians ऐसे भी हैं जिनका लाइफ स्पैन बड़ा लंबा होता है। ओलम, ब्लाइंड केव सैलेमेंडर कहते हैं। ओलम का लाइफ स्पैन 100 साल तक भी होता है। ये सिर्फ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, दिलचस्प जानकारी दे रहा हूं। अब आ जाइए जरा सवाल पर। मेरे क्वेश्चंस के जवाब देंगे सभी बच्चे, लेकिन उससे पहले लाइक का बटन जरूर प्रेस करेंगे। हमारा टारगेट है लाइव सेशन के दौरान हमें 100 लाइक्स आने चाहिए। Your likes are like energy for me. आप सोचते होंगे Sachin Sir बार-बार क्यों कहते हैं, बिकॉज मुझे अच्छा लगता है, रियली दिल से कह रहा हूं। I really, I really find it so pleasant that students they are responding, they are interacting, they are showing their respect. सवाल का जवाब दीजिए। द हार्ट इन amphibians हैज एक ऑरिकल, दो वेंट्रिकल, दो ऑरिकल, एक वेंट्रिकल, थ्री चैम्बर्ड हार्ट है। ये बात तो मैंने बताई थी, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। मेजॉरिटी स्टूडेंट ने सही जवाब दिया। इकरा ने, अंबुज ने, विशाल ने, प्रिया, जया, साक्षी, गुल हसन, इरम फातिमा, वेरी गुड जी। दो ऑरिकल और एक वेंट्रिकल, जिसके कारण हम कहते हैं मिक्स्ड ब्लड सर्कुलेट करेगा इनके शरीर में। अगला सवाल, alimentary canal, urinary tract and reproductive tract in amphibians open into a common chamber. What is the name of that common chamber? Esophagus, anus, cloaca, stomach. Question number जरूर लिख के भेजिए। क्वेश्चन 2 का आप आंसर बता रहे हैं, सो अंसारी आप जरूर लिखिएगा, क्वेश्चन 2 आगे लिखना है आपको। ममता बिल्कुल सही कहा आपने, इट इज क्लोएका। क्लोएका एक कॉमन चैम्बर होता है, बर्ड्स में भी क्लोएका पाई जाती है। Question 3, name the phenomena by which the tail of the tadpole is dissolved and the tadpole changes into an adult. That is transformation of immature larval individual into sexually mature adult. थोड़ी देर पहले ही जिक्र किया था Rajkumar. Lakshmi, what should be the correct answer? The correct answer to question number 3, Aryaman, सही कहा आपने। The correct answer is metamorphosis. And which hormone plays important role? Thyroxine. Thyroxine plays a very important role in the metamorphosis of frog. अगला सवाल, ये थोड़ा सा टेक्निकल है, गलत मत कर जाना। टेडपोल में फ्रॉग का यंग वन जो है टेडपोल लार्वा, उसमें गैस एक्सचेंज कैसे हो रहा है? Tadpole respires through skin, cutaneous respiration, gills, branchial respiration, lungs, pulmonary respiration, या फिर टेल पे जो फिन होता है उसके थ्रू रेस्पिरेशन है। The correct answer to question number 4 is gills, branchial respiration. जब लाइनिंग ऑफ बकल कैविटी के थ्रू एडल्ट फ्रॉग रेस्पायर करता है तो बकोफेरेंजियल, चमड़ी के थ्रू क्यूटेनियस, लंग्स के थ्रू पल्मोनरी। ओके, चलो कुछ अमेजिंग से इंटरेस्टिंग से Amphibians दिखाता हूं। ये रहा हो इचथायोफिस, लिम्बलेस एम्फीबियन, जिसका ऑर्डर है एपोडा। इट इज, uh, जो एपोडन्स होते हैं, they are limbless, they are blind, they are burrowing, they are tongueless, जुबान भी नहीं होती। Minute scales are embedded in skin, fertilization internal है। ये देखो एक इतना नन्हा सा पीडोफ्राइने एमेयुएंसिस, नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, छोटा सा आपके ये जो है अंगूठे के नाखून पे भी आ गया, इतना छोटा मेंढक, इतना छोटा फ्रॉग, स्मॉलेस्ट वर्टिब्रेट है। कैन यू इमेजिन? नहीं नहीं, अ, दामिन, दामिन किचलू, इतने सारे नाम, ये वाले नाम तो आपको नहीं याद रखने, जो एग्जाम्पल्स मैंने पहले बताई हैं, जो एनसीईआरटी में दी हैं, वो याद रखनी है, वो लिख लिख के याद होंगी, और कोई तरीका नहीं है। चाइनीज जायंट सैलिमेंडर इतना बड़ा हो सकता है, दो मीटर, डेढ़ पौने दो मीटर तक ये लंबा हो सकता है, चाइनीज जायंट सैलिमेंडर। तो सिर्फ एक आइडिया आपको देना था कि अलग अलग तरह के Amphibians होते हैं, सिर्फ फ्रॉग्स एंड टोड ही एम्फीबियन नहीं होते। अगला सवाल, super class Tetrapoda includes animals with jaws, with jaws and limbs. Tetrapoda में which among the following are tetrapods, इनमें से कौन से टेट्रापोडा में इंक्लूडेड हैं? लैम्प्रे तो अच्छा, एक से ज्यादा आंसर हो सकते हैं। Let me write here, this question can have more than one correct option. तो बताओ टेट्रापोडा, सबने कह दिया ए ए ए। अरे भैया ध्यान दीजिएगा, डी स्नेक भी तो टेट्रापोडा में ही आता है, वो बात अलग है कि इचथायोफिस में भी लिम्स नहीं होते और स्नेक में भी लिम्ब नहीं होते। यही तो बात मैंने कही थी, more than one answer is correct इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, आपको कंफ्यूज करने के लिए बनाया था मैंने ये। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। स्नेक्स को टेट्रापॉड क्यों कहना? स्नेक्स, स्नेक्स में तो लिम्स होती नहीं है ना, वो एक अलग बात है, लेकिन स्नेक्स रेप्टाइल्स हैं और अगर हम इनको इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, समझें, इनके फॉसिल्स देखें, तो हमें उनमें लिम्स नजर आती हैं। क्लास Reptilia, रेप्टाइल्स की स्टडी को हर्पिटोलॉजी कहते हैं। Herpetology, study of reptiles, the creeping and the crawling creatures. अच्छा, आपने जुरासिक पार्क मूवी तो देखी होगी और उसमें आपने डायनासोर्स तो देखे ही होंगे। डायनासोर्स बेचारे वो रेप्टाइल्स हैं जो खत्म हो गए हैं। हम इवोल्यूशन में इराज एंड एपॉक्स जब पढ़ेंगे तो वहां पे आपको ये बात बताई जाएगी दैट मीजोजोइक एरा जो थी, it was the golden age of reptiles, right. इसमें पीरियड्स थे क्रिटेशियस, जुरासिक, ट्रायासिक। सो उस समय डायनासोर्स का साम्राज्य था। The class name refers to, Reptilia का मतलब क्या है? रेंगने वाले जानवर, क्रीपिंग और the crawling mode of locomotion, right. रेंग रेंग के चलते हैं ना, क्रीप करते हैं, क्रॉल करते हैं। टेरेस्ट्रियल हैं, ज्यादातर टेरेस्ट्रियल हैं, लेकिन आप कहेंगे भैया पानी में रहने वाले भी तो हैं। हाँ, वाटर स्नेक्स भी होते हैं, सी स्नेक्स भी होते हैं, क्रोकोडाइल वगैरह भी आपने देखा है पानी में रहते हैं। गुल हसन, right. If possible share this lecture with as many people as you can. आपके जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, टेलीग्राम ग्रुप्स हैं, उसमें ये लेक्चर जरूर शेयर किया करो।
ओके, दामिन कह रहे हैं जी सर मैं आपके पास पढ़ के मेरे सारे कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं, thanks for teaching us. Welcome जी, मेरा अच्छा पढ़ाने का फायदा तभी है अगर वाकई ही आप एक, अ, बेहतरीन रैंक लेकर के आए NEET में, ठीक है जी। Well, they are mostly terrestrial and their body is covered by dry and cornified skin. इनकी चमड़ी जो है सख्त है, ड्राई है, है ना, क्योंकि रगड़ रगड़ के चलते हैं वो, फ्रिक्शन भी लगेगी। इनमें एपिडर्मल स्केल्स होते हैं जिन्हें स्क्यूट्स भी कहते हैं। स्क्यूट्स थोड़े लार्ज साइज के स्केल्स हैं। सांप के शरीर पे देखो तो ऐसे ऐसे जैसे बेंजीन रिंग नहीं बनाते, ऐसे स्केल्स होते हैं। और कई स्केल्स ऐसे बड़े-बड़े भी होते हैं। These large scales they are called as scutes. सांप को उसके स्केल से देख करके भी पहचाना जा सकता है कि भाई वो पॉइजनस होगा या नहीं होगा। They do not have external ear openings. Tympanum represents ear. ये टिम्पैनम, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन, ईयर ड्रम, यही एम्फीबियन में भी पढ़ा था। तो सांप जो होता है ना, उसको एयरबॉर्न साउंड वेव सुनाई नहीं देती हैं। स्नेक्स के केस में वो सिर्फ वाइब्रेशंस को कलेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो सांप के आगे अगर आप बीन बजा रहे हैं तो उसका कोई फायदा नहीं है, वो उसे सुनाई नहीं दे रही। तो आप कहेंगे बीन बजाने पे सांप ऐसे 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 तो करता है सपेरे के सामने, वो इसलिए वो सिर्फ उसके मोशन को फॉलो कर रहा है। आप एक डंडा लेके भी उसके सामने ऐसे ऐसे करोगे तब भी सांप अपने आप को बचाने के लिए, यहाँ पे अटैक करने के लिए मूव करेगा। सांप जो है जमीन में साउंड वेव्स जो ट्रेवल कर रही है ना, उसे पिक कर लेते हैं, ठीक है। टंग जो होती है स्नेक्स की, दैट इज बाइफिड, बार बार जुबान बाहर निकालते हैं ना, क्योंकि tongue is olfactory, tactile as well as auditory in function. जुबान को जमीन से टच करके भी साउंड वेव्स को वो कलेक्ट कर लेते हैं। इज इट क्लियर जी? राइट। चलिए, limbs when present are two pairs. अगर रेप्टाइल्स में लिम्स प्रेजेंट हैं तो दो पेयर होंगी, दो पेयर मतलब चार, मतलब टेट्रापोड, वो हम पहले ही जान चुके हैं। यहां भी थ्री चैम्बर्ड हार्ट है, रेप्टाइल्स में भी थ्री चैम्बर्ड हार्ट है। खुशी कह रही है the sound of been is entertainment for humans only and not for the snake. हाँ बिल्कुल आपने सही कहा। सांप जो है ना वो बहुत कम खाते हैं, सांप दूध नहीं पीते, ये भी गलत बात है, ये मिथ है। सांप दूध पी नहीं सकते। Milk is something which is for mammals by the mammals. Mammalian female milk बनाती है अपने बच्चों के लिए। Milk is not a diet for other animals. तो सांप जो है वो दूध नहीं पीते हैं, दूध को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स भी नहीं होंगे उनके शरीर में, तो खाते भी बहुत कम है। And, uh, they have teeth but they don't chew their food. अपना खाना स्वेलो कर जाते हैं। डाइजेस्टिव जूसेस बड़े स्ट्रांग होते हैं उनके। Snakes can digest hair, horn, hoof, nail, scale, bone, cartilage, सब डाइजेस्ट कर जाते हैं। मान लो सांप ने चूहा खाया है, चूहा, खरगोश, इतने बड़े बड़े भी बकरी भी खा जाते हैं। कई अजगर तो इतने बड़े हैं वो गाय भैंस तक को सीधा निगल जाते हैं। यूट्यूब पे आपको कई वीडियोस ऐसे मिल जाएंगे, स्नेक स्वेलोइंग अ काउ, आप ढूंढ करके देखिएगा, you will be really shocked to know that. नहीं, uh, अंसारी आप कह रहे हैं कि रेस्पिरेशन होता है क्या जुबान से? ना ना ना, वो लंग्स ही होते हैं उसके लिए तो, ठीक है जी। हार्ट इज यूजुअली थ्री चैम्बर्ड, यहां एक्सेप्शन याद रखना क्रोकोडाइल्स में, इनफैक्ट पूरा क्रोकोडिलिया ऑर्डर जो है, क्रोकोडाइल्स, एलिगेटर्स, घड़ियाल्स, कैमन्स, इन सब में जो है फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। ये बात इंपॉर्टेंट है। क्रोकोडाइल्स के केस में डायफ्राम जैसा एक मसल भी होता है। रेप्टाइल्स जो है ये भी पोइकिलोथर्मल है। पोइकिलोथर्मल मतलब ये कोल्ड ब्लडेड है, एक्टोथर्मल है, their body temperature fluctuates with the environment. Snakes and lizards they shed their scales as skin cast. इसको ना हम मोल्टिंग कहते हैं, हम सादी भाषा में कह देते हैं ना, सांप अपनी केंचुल उतारता है, स्किन उतारता है, मोल्टिंग या एक्डाइसिस कहते हैं। क्लियर है जी? नहीं, ममता कह रही है कि सांप उड़ सकते हैं? नहीं नहीं, सांप ऐसे उड़ नहीं सकते। ऐसा जरूर होता है कि बड़ा लंबा सा जंप लगा लिया, बैठे बैठे पूरे शरीर को उठाया और कूद के पेड़ से दूसरे पेड़ तक चले गए, ये हो जाता है। ठीक है जी। हाँ खुशी, मोल्टिंग जो है वो कॉकरोचेस में भी होता है। रेप्टाइल्स में मेल और फीमेल सेपरेट हैं, अलग होते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल है। अब देखो Amphibia से एक एडवांसमेंट मिला। Amphibia में हमने देखा था फ्रॉग्स एंड टोड्स में एक्सटर्नल है, सैलेमेंडर्स में इंटरनल है। यहां पे पूरे के पूरे Reptilia क्लास में इंटरनल फर्टिलाइजेशन है एंड ये अंडे देते हैं, ओवीपेरस हैं and development is direct. When you say direct, इसका मतलब रेप्टाइल्स का कोई लार्वा नहीं होता, there is no larval stage in case of reptiles. जो सी स्नेक्स होते हैं, मतलब जो मेरीन स्नेक्स होते हैं, जैसे हाइड्रोफिस, हाइड्रोफिस, एनहाइड्रीना, ये जो होते हैं ना, ये, uh, they give birth to young ones. Even जो वाइपर्स होते हैं, they give birth to young ones. तो ओवोविविपेरस कंडीशन कह देते हैं कि भाई फर्टिलाइजेशन इंटरनल है बट ट्रू प्लेसेंटा नहीं बनता। Fertilised egg is retained in the female body और अंडे के अंदर जो योक है उसी से न्यूट्रिशन मिलेगा and the young one is delivered out. So this is ovoviviparous condition है। रोहित कह रहे हैं sir kingdom Animalia never felt this easy. Rohit आप रेगुलर हमारे सेशंस में जुड़िए तो आपको वाकई ही मजा आएगा। हर विषय दिलचस्प और इंटरेस्टिंग हो सकता है अगर उसे एक बेहतरीन तरीके से प्रेजेंट किया जाए, है ना? मानते हैं ना इस बात को? वेरी गुड। चलिए जी, अब आ गई examples. अब आप कहेंगे हाय डर लग रहा है इन examples को देख करके। नहीं नहीं नहीं, डरना नहीं है, डरना मना है। याद होंगी, कागज कलम उठाइए, लिखिए, आपको याद होंगी। सांप का जो जहर होता है ना, snake venom, that is modified saliva. सारे सांप जहरीले नहीं होते। 90% of the snake species are non poisonous, only 10% snake species are poisonous. Poisonous snakes के पास फैंग होते हैं जो उनके मॉडिफाइड मैक्सिलरी टीथ है, which function as hypodermic needle for injecting venom into your body. सांप का जहर वेनम जो है it is modified saliva only, acidic होता है पीएच में। सांप जो जहरीले सांप है उनके पास पॉइजन ग्लैंड्स होती हैं which are Supralabial glands comparable to modified parotid salivary glands. Right, Sharmeen? अब सुनो examples जो कि इंपॉर्टेंट है। चलो सांप से शुरू कर लेता हूं। जहरीले सांप में एनसीईआरटी ने पॉइजनस स्नेक में नाजा, कोबरा, कोबरा के केस में फन बनता है ना ऐसे, right, hood, that hood is formed by expansion of neck and cervical ribs. तो कोबरा की पहचान होती है ऐसे, यहां पे एक निशान बना होता है ना, स्पेक्टिकल मार्क कह देते हैं। तो कोबरा का फन देख करके आप पहचान जाओगे, उसके ऊपर अगर ऐसा एक निशान है, that is called spectacle mark, right? तो it is cobra. Venom of cobra is very dangerous. It is neurotoxin. It affects brain and spinal cord. Then there is Bungarus. NCERT ने इसे BAN लिखा है। Let me tell you, it is Bungarus. Krait कहते हैं, जिसे क्रेट कह देते हैं। वाइपेरा, वाइपरा रोजेली, वाइपर, ठीक है। बहुत से सांप ऐसे हो सकते हैं जो आपने देखे होंगे। अगर मैं नॉन पॉइजनस की बात करूं तो आपने पाइथन सुना है, ये जहरीला नहीं होता। पाइथन, पाइथन रेटिकुलरिस, अजगर भी कह देते हैं इसे, अजगर। पाइथन जो है वो जहरीला नहीं है, लेकिन अपने विक्टिम को मार डालता है, उसके शरीर के चारों तरफ लिपट करके दम घुट जाता है, ऐसे इतना कस के जकड़ लेता है, उसकी ग्रिप इतनी स्ट्रांग होती है, और वो ना इवन दिल की धड़कन की वाइब्रेशंस महसूस करता रहता है कि जानवर मर गया या नहीं मर गया, उसके बाद वो उसे स्वेलो कर जाता है। पाइथन्स जो है वो वेनमस नहीं होते हैं। ऐसे ही दुमुही भी होता है एक सांप, ओके। इसके अलावा Reptilia में टर्टल आते हैं, कछुए जिसे हम कह देते हैं, टर्टल, टॉर्टोइस, टेरापिन, ये तीनों अलग होते हैं। टर्टल्स जो होते हैं ना, ये मेरीन होते हैं। टर्टल का जोलॉजिकल नेम है चिलोन, समंदर में पाए जाते हैं, मेरीन है, इनके फ्लिपर्स होते हैं। Testudo, tortoise, it is terrestrial. ऐसे टेरापिन भी होते हैं। Terrapins are found in fresh water, Trionyx होता है टेरापिन, एनसीईआरटी में नहीं दिया इसलिए मैं नहीं बता रहा। हिंदी में हम तीनों को कछुआ कह देते हैं, लेकिन ये अलग होते हैं, ध्यान रखिएगा, हैबिटेट के अनुसार, बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार भी। बिलाल सैयद कह रहे हैं इज इट इंपॉर्टेंट व्हाट? तो आपको लग रहा है कि मैं बेकार की चीजें पढ़ा रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट है ही नहीं। अपनी जिंदगी में ना ये थोड़ा सा, अ, अपने आप को सेटल कर लो कि जो चीज तुमसे हो नहीं रही उसके बारे में पूछ लो, इंपॉर्टेंट है कि नहीं है। भाई ये कहो कि सर ये बस का नहीं हो रहा, कुछ बताइए कि हम इसे याद कर पाए, है ना। That should be the way. जो हमारे से नहीं हो रहा पूछ लो इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, अगर है इंपॉर्टेंट तो पढ़ लो, नहीं तो छोड़ दो। ऐसा नहीं होता। ग्रेज एनाटॉमी पढ़ने की इच्छा रखते हैं, चार लाइनें एनसीईआरटी की याद नहीं होती तो भूल जाइए एमबीबीएस फर्स्ट ईयर, भूल जाइए उस चीज को। वो किताब इतनी बड़ी है, एक किताब Gray's anatomy, right, Guyton physiology, Ganong physiology, Sembulingam physiology, biochemistry में स्ट्रायर, जुबे, लैनिंजर, होश उड़ जाएंगे अगर ये टेस्टूडो ट्रायोनिक्स याद नहीं हो रहे तो भैया ख्वाब छोड़ दीजिए सही समय पे। ओके राइट, बातें सही लगती है मेरी, दिल पे लगती है ना जाकर के, लगनी भी चाहिए, right. Okay, chameleon, that is tree lizard. Then Calotes, garden lizard. Calotes गिरगिट होता है, कैलोटीज इज गिरगिट, कैमिलियन गिरगिट नहीं होता। ये बचपन से आप बहुत सारी चीजें गलत पढ़ते आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा। Crocodylus, crocodile, alligator mississippiensis, alligator, crocodile अलग होता है, एलिगेटर अलग होता है और घड़ियाल अलग होता है। लेट मी राइट घड़ियाल ऑल्सो। घड़ियाल केवल इंडिया में पाए जाते हैं। घड़ियाल का जूलॉजिकल नेम है गैवियालिस, गैवियालिस गंजेटिकस। घड़ियाल में ब्रीडिंग सीजन के टाइम पे उसके स्नाउट पे घड़े जैसा स्ट्रक्चर बन जाता है, इसलिए घड़ियाल कहते हैं। It is found only in India. Alligators, छोटी छोटी मछलियां खाते हैं, उनका जबड़ा ज्यादा नहीं खुल पाता है। Alligators are not found in India. Crocodiles are found in India and crocodile is most dangerous. Mamta सही कहा मैंने, राइट? चलो जी, लाइक का बटन जरूर दबाइएगा अगर मेरी बातें आपके दिल तक पहुंचती हैं और आपके दिमाग में जो धूल मिट्टी जमी है अगर उसे हटाती हैं तो। चलो सांप के बारे में कुछ और इंटरेस्टिंग बातें बता दूं। All snakes can swim, they can climb and they can jump also. All snake species are exclusively carnivorous. सांप शाकाहारी नहीं होते हैं और सांप बहुत ही कम खाते हैं, राइट? साल में कम बारी, मान लो भरपेट भोजन मिल गया है ना, तो दो या तीन बार खा लिया बहुत है, चार बार खा लिया बहुत है, आराम से फिर उसे डाइजेस्ट करते हैं। Their digestive juices are very very strong. As I told you, snakes can digest hair, horn, nail, hoof, scale, everything, सब डाइजेस्ट कर जाते हैं। ये रही जी आपके सामने कैलोटीज, जिसे गिरगिट कहते हैं, कैमेलियन। कैमेलियन के केस में जो टेल होती है ये प्रीहेंसाइल है, अपनी पूंछ को ऐसे ऐसे घुमा करके पेड़ों के टहनियों से ये लटक सकता है। जुबान जो है इसकी बड़ी लंबी होती है, tongue is protrusible, twice as long as body and its eyes, both eyes can rotate independently of each other. एक आंख इधर रोटेट कर रही है, एक इधर रोटेट कर रही है, ठीक है जी। ड्राको, ड्राको जो होती है कहते हैं ना उड़ने वाली छिपकली, इट इज फ्लाइंग लिजर्ड। इसमें एक फ्लाइट मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है जिसको पेटेजियम कहते हैं। एक पेड़ से दूसरे पेड़ तक लंबी छलांग लगा सकती है ये ड्राको। ये रहा जी क्रोकोडाइल और ये रहा जी एलिगेटर। घड़ियाल, क्रोकोडाइल, एलिगेटर, इन सब में डिफरेंसेस होते हैं। रेप्टाइल्स का लाइफ स्पैन भी बड़ा लंबा होता है, ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि मेटाबॉलिज्म इनका बड़ा स्लो होता है, so they have a long life span. Poisonous snake, जहरीले सांप। Naja, venom is neurotoxin. It affects the brain and spinal cord. याद रखना इंपॉर्टेंट है। बुंगेरस, करैत जिसे कहते हैं, वाइपरा रोजेली एक रेटल स्नेक भी होता है। किसी ने देखा है रेटल स्नेक? कई बार टीवी में डिस्कवरी चैनल में भी दिखाते हैं। इसकी पूंछ जो है वो ऐसे टर नॉइस प्रोड्यूस करती रहती है। रेटल होता है बच्चों का झुंझुना होता है ना, जो खिलौना, उसको रेटल कह देते हैं। Rattlesnake is Crotalus, okay.
चलो जी, सवाल पूछे जाएं आपसे। Are you all ready for the questions? जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा हुआ ना, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करके रखिए ताकि हर इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, बायो की रणनीति बिल्कुल पूछे जाते हैं, दामिन किचलू साइंटिफिक नेम्स NEET में पूछे जाते हैं बच्चे। Which among the following reptile has a four chambered heart? Okay जी, इशिका यादव बताइए किसका फोर चैम्बर्ड हार्ट है? किंग कोबरा का, टर्टल का, स्फिनोडॉन भी एक रेप्टाइल है, टुआटारा कहते हैं, हटेरिया। Sphenodon is found only in New Zealand and it's at the verge of extinction. Crocodile is the correct answer. Crocodile में डायफ्राम जैसा एक मसल भी प्रेजेंट होता है। Reptiles are, are they cold blooded और वार्म ब्लडेड? पहले तो याद कर लो भाई, पोइकिलोथर्मल हैं, कोल्ड ब्लडेड हैं। क्या ये एमनियोट्स हैं या अनएमनियोट्स हैं? एमनियोट का मतलब होता है जिनके अंडों के, अ, में एमनियोटिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताइए एंड लाइक का बटन जरूर प्रेस करते रहिएगा। साथ के साथ मोहम्मद जुनैद कह रहे हैं जी एमबीबीएस का कोर्स कंटिन्यू कीजिए। ठीक है जी Mohammad Junaid, I try my best. Ansari, Khushi, ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं A, amniote is correct, right? Amniotes and poikilothermal मतलब कोल्ड ब्लडेड है और एमनियोटिक मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। Reptile, birds and mammals are amniotes, इनसे नीचे वाले अनएमनियोट्स। एक दो सवाल और हो जाएं। Are you all ready for the questions? चलिए, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स मतलब दे हैव कोल्ड ब्लड, ठंडा खून है, they have low body temperature, they prefer cold habitat, या they can not regulate their body temperature. बड़ा ही इजी बच्चों वाला क्वेश्चन, एकदम सिंपल। क्वेश्चन नंबर जरूर लिख के भेजो। क्वेश्चन नंबर एट आगे लिखो, ए है, बी है, सी है, डी है, क्या answer? Majority of the students are saying D. और चलो जी, मैंने आपको दे दिए पूरे नंबर। अगला सवाल कंपैरिजन का है थोड़ा सा। Amphibians they share with reptiles all of the following features except. Amphibians में और रेप्टाइल्स में बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं, लेकिन एक्सेप्शन क्या है? पहली बात, एक्सटर्नल ये रिप्रेजेंटेड बाय टेम्पेनम, ये तो ठीक है, एम्फीबिया में भी पढ़ा है, Reptilia में भी। External fertilization and indirect development, हाँ एम्फीबियन में एक्सटर्नल था लेकिन रेप्टाइल में तो इंटरनल है। तीसरा ओवीपैरिटी, दोनों ही अंडे देते हैं, ये भी ठीक है, दोनों ही पोइकिलोथर्मल है, ये भी ठीक है। So that means B is the correct answer. Manish, Khushi, Ishika, Pakhi, Gulhasan, Jaya, Iram Fatima, great great, सब रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, that's really nice to see you all. चलो जी, match the following and mark the correct option. एक तरफ एनिमल दिया है, एक तरफ उसका रेस्पिरेटरी ऑर्गन दिया हुआ है। तो भाई, अ, रेप्टाइल्स में तो पड़े हैं लंग्स, फिशेस में गिल्स, इंसेक्ट्स के शरीर में ट्रैकियल ट्यूब्स, अर्थवर्म एनालिडा में मॉइस्ट क्यूटिकल या स्किन के थ्रू ही गैस एक्सचेंज होता है। राइट दामिन, आप न्यू हैं तो आप अब चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन हिट रखना, हर सेशन अटेंड जरूर करना मेरे साथ। I will be waiting for you.
So correct answer is, आप लोग ए कह रहे थे क्या, यहाँ पे गलत हो गया क्या? Let me check. It should be A का 1, B 4 and C 2, A 1, B 4, C 2 and D 3 and D 3, सही तो है, B is the correct answer. चलो आगे, which among the following statement is are true? कौन सी बातें सही हैं? Amphibians are warm blooded, नहीं जी, ये तो हो गया गलत। रेप्टाइल्स कोल्ड ब्लडेड, ठीक है। Amphibians are found both on land and in water, ये भी ठीक है। तो 3 और 4 तो बिल्कुल ठीक है भैया, और एक है गलत, तो इसका मतलब है 2 भी सही है। The correct answer is C. For question number 11 the correct answer is C. 12, कितने सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए। एनिमल किंगडम में ना मजा आने लग जाएगा आपको जब कॉन्फिडेंस बन गया तो। Which evolutionary development is most important to free the land vertebrates from water? I told you amphibians are the first vertebrates who made a transition from aquatic to terrestrial life. लेकिन बेचारे समस्या ये थी रिप्रोडक्शन वाली। याद करके देखो, 12वें सवाल का जवाब बहुत बच्चे गलत दे रहे हैं, बहुत बच्चों ने गलत दिया। दोबारा पढ़ो, मैंने बताया भी था Amphibians की समस्या है उनके अंडे भैया वो पानी में इसीलिए रिप्रोड्यूस करते हैं बिकॉज अंडे बड़े सॉफ्ट हैं, एग को जमीन पे ले नहीं कर सकते। बकार अली, सिद्धार्थ, पाकी, सुमित्रा, ठीक है जी, प्रजापति, दिलीप प्रजापति, क्लियर हो गया मेरे बच्चे? It is the hard shelled eggs, right? और ऐसे हार्ड शेल्ड एग्स को क्लेडोइक एग्स कहते हैं, राइट? रेप्टाइल्स में क्लेडोइक एग्स हैं। चलिए जी, आज के लिए ही इतना ही था। दामिन किचलू कह रहे हैं मैं नया हूं, मुझे टाइम टेबल बता दो। ये रहा टाइम टेबल तुम्हारे सामने, तुमने पूछा और तुम्हारे सामने आ गया। ये पूरी स्क्रीन रट लो। मंडे टू सैटरडे लगातार हमारे साथ जुड़े रहना, 12 बजे से 8 बजे टाइम टेबल की कहानी खत्म। मंडे टू सैटरडे रोजाना पढ़ाई करनी है 12 से 8, और टाइम टेबल क्या चाहिए? This is the complete team which is guiding you, right? जिसमें मैं और पुष्पेंदु सर Zoology के लिए हैं, अनूप सर आपको केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, and Mrinal sir, Aakash sir for physics and doctor Pankhuri Miglani for botany. Another important thing, video का डिस्क्रिप्शन जरूर देखना, वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा, एक नहीं बहुत सारे लिंक मिलेंगे, सारे लिंक्स यूजफुल हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखेंगे आपको। हमने एक स्मार्ट प्लेलिस्ट क्रिएट करी है जो आपकी कंप्लीट NEET रिसोर्सेज के लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है। चाहे आपने 2023 में NEET देना है, 24 में देना है, तो आपको सारे यूट्यूब लेक्चर्स आपको सेक्शन वाइज मिल जाएंगे, सेशंस के नोट्स मिल जाएंगे, डेली प्रैक्टिस पेपर्स मिल जाएंगे। आकाश बायजूस की ये ऐप अपने एंड्रॉयड फोन या आईफोन में जरूर इंस्टॉल कर लीजिए। हम आपको इसमें बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स दे रहे हैं। 14 डेज तक आपके लिए फ्री ट्रायल है, एक बार इसे यूज कीजिए। This is your one stop solution for all your needs related to NEET. Aakash national talent hunt examination, India का प्रेस्टीजियस स्कॉलरशिप एग्जामिनेशन। जिन बच्चों ने अभी तक इसके लिए एनरोल नहीं करा है, जल्दी से कीजिए। Enrolment is completely free. Video का डिस्क्रिप्शन देखिए, लिंक आपको मिल जाएगा और इस ANTHE के जरिए आपको बहुत सारी बेहतरीन बातें मिलती हैं। नासा जाने का सुनहरा अवसर, अप टू 100% स्कॉलरशिप मिल सकता है, कैश प्राइजेस, एंड स्टूडेंट का ये सर्वे जो हम कर रहे हैं, एक सर्वे फॉर्म क्रिएट करा है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन देखिएगा, वहां पे आपको वो लिंक मिल जाएगा। And do not forget to join this Telegram group also. This is NEET Aakash Digital. So that's all for today. I hope you have liked the session, you have enjoyed amphibians and reptiles. Bio की रणनीति में हम फिर मिलेंगे, जिसमें हम बर्ड्स एंड मैमल्स के बारे में पढ़ेंगे। तब तक के लिए मैं आपका अपना Dr. Sachin Kapur आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार, bye bye, God bless you all. Comment जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा।